दोस्तों Gmail account, चाहे आप दोस्तों यूट्यूब पर न्यू चैनल को क्रिएट करें या फिर गूगल प्ले स्टोर में आप कोई भी ऐप को इंस्टॉल करें तो आपको Gmail account का जरूरत पड़ता होगा। सो, आज के इस वीडियो में आपको Gmail account आप कैसे मोबाइल के माध्यम से बना सकते हैं फुल्ली स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाने वाला हूं। सो, वीडियो में आप बने रहिए, मैं हूं आपके साथ गोपी और आप देख रहे हैं TECHGHINDI चैनल। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है साइन इन, इस ऑप्शन में आपको प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद दोस्तों चेकिंग इन्फॉर्मेशन हो रहा है। सो फाइनली दोस्तों कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने आ चुका होगा। नीचे का ऑप्शन मिल जाता है क्रिएट अकाउंट, इस ऑप्शन में आपको प्रेस करना है। सो प्रेस करने के बाद पहला ऑप्शन है फॉर my self, यानी कि अगर आप खुद के लिए अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन में आपको प्रेस करना होगा। और अगर आप बिजनेस के लिए अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पर टू मैनेज my business इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर चूज़ कर लीजिएगा आप। चूज़ करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले जो ऑप्शन है यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली ये हो जाएगा। उसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको मिल जाता है फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। तो पहला जो ऑप्शन है इस ऑप्शन में आपको प्रेस करके आप अपने फर्स्ट नेम को यहाँ पर दे दीजिएगा और उसके बाद आपको यहाँ पर जो लास्ट नेम यहाँ पर आपको आपका जो सरनेम है उसको दे देना है। और यहाँ पर दोस्तों बिजनेस के लिए आप अपना यहाँ पर नाम दे दीजिएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन में प्रेस कर देना है। सो यहाँ पर अगर आप बिजनेस के लिए अकाउंट रेडी करना चाहते हैं उसके लिए मैं वीडियो बना दूंगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सो दोस्तों उसके बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने आ चुका होगा। तो सिंपली यहाँ पर आपका जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो दे देना है। तो यहाँ पर सिंपली आपको मंथ ऑप्शन में प्रेस करना है और आपका जो डेट ऑफ बर्थ का जो मंथ है यहाँ पर दे देना है। तो मैं यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ। दोस्तों चूज़ करने के बाद सिंपली आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है जेंडर का। तो सिंपली इस ऑप्शन में ये वाला इस ऑप्शन में आपको प्रेस करना है और दोस्तों यहाँ पर आपका जो जेंडर है वो उसको चूज़ कर लेना है। सिंपली चूज़ कर लेता हूँ मैं। चूज़ करने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट वाला ऑप्शन में प्रेस करना है। सो दोस्तों नीचे आपको यहाँ पर मिल जाता है यूज़ मोबाइल, इस ऑप्शन में आपको प्रेस करना है। सो प्रेस कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर सिलेक्टेड हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आप मोबाइल नंबर को चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर क्लिक करके आप अपनी मोबाइल नंबर को चेंज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर चेंज करना चाहता हूँ। अगर आप चेंज नहीं करना चाहते हो सिंपली आपको नेक्स्ट ऑप्शन में प्रेस कर देना है। तो मैं यहाँ पर चेंज कर लेता हूँ। सो मोबाइल नंबर मैंने चेंज कर लिया है। उसके बाद आपको सिंपली नेक्स्ट वाले ऑप्शन में प्रेस करना है।
नेक्स्ट वाले ऑप्शन में प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पे एक कोड जाएगा और ऑटोमेटिकली वो यहाँ पर सिलेक्टेड हो जाएगा। उसके बाद आप यार आप पढ़ सकते हैं इसका जो डिटेल है। पढ़ लेने के बाद सिंपली यहाँ पर I agree इस वाले ऑप्शन में आपको प्रेस करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको एट कैरेक्टर में मिक्स करके लेटर नंबर और सिंबल मिक्स करके आपको पासवर्ड देना है, हार्ड पासवर्ड दे देना है आपको। तो यहाँ पर मैं पासवर्ड दे देता हूँ, आपको भी दे देना है। दोस्तों यहाँ पर पहला बॉक्स में आपको दे देना है आपका जो पासवर्ड उसको कॉपी करके फिर से आपको यहाँ पर नीचे के बॉक्स में कन्फर्म कर देना है। तो मैं यहाँ पर पेस्ट करके कन्फर्म कर देता हूँ। सो यहाँ पर हो चुका है। सिंपली आपको पासवर्ड दे देने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन में प्रेस करना है। सो नेक्स्ट में जैसे आप प्रेस कर देते हो तो यहाँ पर आप चाहे तो आपका जो जीमेल एड्रेस है उस एड्रेस को आप चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं चेंज करना चाहता हूँ तो सिंपली आप अगर चेंज करना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पर आपको मिल जाएगा एडिट योर जीमेल एड्रेस, इस ऑप्शन में आपको प्रेस करना है। तो प्रेस कर देने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है ये जो ऑप्शन दिया है, ये ऑप्शन आपको नीचे के साइड में यानी कि यहाँ पर आपको मिल जाएगा create your own Gmail address, इस ऑप्शन में प्रेस करके आप अपने जीमेल को यहाँ पर जो जीमेल एड्रेस है उस एड्रेस को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप कोई भी जीमेल एड्रेस को दे सकते हो, तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है आपका जो क्रिएट जीमेल एड्रेस है उसको यहाँ पर सिलेक्ट करके आपको डन वाले ऑप्शन में प्रेस कर देना है। सो जैसे आप डन वाले ऑप्शन में प्रेस कर देते हो आपको फिर से यहाँ पर दिखाया जाएगा आपका जो यहाँ पर ईमेल एड्रेस है और यानी कि जीमेल एड्रेस है और यहाँ पर फ़ोन नंबर का आपको दिखाया जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन में प्रेस करना है। नेक्स्ट ऑप्शन में प्रेस करने के बाद यहाँ पर गूगल का जो प्राइवेसी एंड टर्म्स पॉलिसी है उसको यहाँ पर पढ़ लेना है, आप चाहे तो यहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो पढ़ लेने के बाद सिंपली आपको I agree option में प्रेस कर देना है। दोस्तों यहाँ पर चेकिंग इन्फॉर्मेशन हो जाने के बाद अकाउंट खुल चुका है, तो सिंपली यहाँ पर आपको दिखा दे रहा हूँ यहाँ पर अकाउंट जो है वो रेडी हो चुका है। सो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना।
दोस्तों Gmail account तो आपने बना लिया, लेकिन दोस्तों ये अभी तक भी फुल्ली सिक्योर नहीं है। इसका मतलब है दोस्तों आपका जो Gmail account है वह कोई भी हैक कर सकता है। लेकिन अगर आप अपने Gmail account में टू स्टेप वेरिफिकेशन को ऑन कर देते हो तो इसको हैक करना बहुत ही इम्पॉसिबल हो जाता है। सो, अगर आप जानना चाहते हैं टू स्टेप वेरिफिकेशन को कैसे ऑन करना है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। और Gmail account रिलेटेड कोई भी अगर आपका क्वेश्चन है मुझे कमेंट जरूर करना। वीडियो अच्छा लगने पर लाइक करना और चैनल पे नए आए हैं तो उनका सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन में क्लिक करके ऑल ऑप्शन में सेटअप कर देना ताकि जब भी मैं इसी तरह के वीडियो को अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।